नमस्कार, City Post Live के इस विशेष पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आप बहुत दिनों से देख रहे हैं कि लालू परिवार में घमासान चल रहा है। दोनों बेटे हैं तेज प्रताप, तेजस्वी यादव, उनमें पार्टी पर अधिकार को लेकर संघर्ष मचा हुआ है। और इस बीच जो मीडिया में खबर चल रही है कि पार्टी के सबसे वरिष्ठ प्रवक्ता विधायक भाई वीरेंद्र ने ये कह दिया है कि तेजस्वी हमारे नेता हैं, तेज प्रताप नहीं है। आइए खुद यहाँ पर हैं भाई वीरेंद्र, इनसे बात करते हैं। ये क्या बयान चल रहा है कि तेजस्वी हमारे नेता हैं, तेज प्रताप नहीं है?
ये गलत बयान है और हमारे लिए सब बराबर है। Tej Pratap यादव भी नेता हैं, तेजस्वी प्रसाद यादव चूँकि स्थापित हैं नेता विरोधी दल, चूँकि उनको नेता ये विधायक दल का नेता चुना गया और राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने उनको बिहार का नेतृत्व प्रदान किया, तो उनके नेतृत्व में बिहार चल रही है, बिहार की पार्टी चल रही है और देश का नेतृत्व आदरणीय लालू प्रसाद यादव और उनके तेज प्रताप यादव भी पार्टी के लिए काम कर रहे हैं, छात्रों के लिए काम कर रहे हैं, युवाओं के लिए काम कर रहे हैं, सब नेता हैं। और लालू यादव के पार्टी में चाहे हम हो चाहे कोई हो, अपने आप को सब कोई लालू यादव समझकर पार्टी की काम कर रहा है।
लेकिन खबर जो चल रही है कि आपने कह दिया कि तेजस्वी मेरे नेता हैं, तेज प्रताप नहीं है,
ये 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 निराधार है और इसको तोड़ मरोड़ कर लोगों ने चलाया है। ये बहुत दुखद बात है, हमारे जैसे लोग से इस तरह की बातें नहीं निकली जा निकाला जा सकता है।
अभी भी आपने कहा कि स्थापित नेता तेजस्वी हैं, तेज प्रताप नहीं है।
नहीं, वो भी है नेता, अब तो कहा ना, छात्र विंग और युवा विंग वो देख रहे हैं और काम कर रहे हैं पार्टी की मजबूती के लिए काम। उन्होंने भी कहा है कि तेजस्वी प्रसाद यादव को हम मुख्यमंत्री बनाएंगे।
तो ये विवाद क्यों इतना तुल पकड़ता जा रहा है दोनों भाइयों में?
नहीं, कोई विवाद नहीं है, कुछ लोग लगे हुए होंगे, हमको ऐसा लगता है कि जो पार्टी के लोग नहीं हैं और पार्टी से बाहर के कुछ लोग हैं जो परिवार को तोड़ने का प्रयास कर रही है और सरकार भी चाहती है कि फूट डालो राज करो, लेकिन उनका एक भी नहीं चलेगा। तेज प्रताप यादव तेज आदमी है और वो परिवार को फूटने नहीं देंगे।
लेकिन तेज प्रताप के बारे में खबर ये है कि उन्होंने लालू जी से मिलकर के अपने को वर्किंग प्रेसिडेंट बनाने की मांग की है कि मुझे अहम भूमिका दी जाए।
ये तो दोनों बेटा और पुत्र के पिता के बीच का मामला है। अब क्या बातचीत हुई है इसके बारे में हम नहीं कह सकते हैं। और क्या बातचीत है नहीं, हम नहीं कह सकते।
आपको लगता है तेज प्रताप इस लायक है एक वर्किंग प्रेसिडेंट बने?
हमारे यहाँ हर व्यक्ति लायक है, चाहे वो एक छोटा कार्यकर्ता भी हो, नेता हो, हर कोई अपने सामाजिक न्याय का जो भी मानने वाला लोग है वो सब नेता है।
तो सिंबल पर साइन किसका होगा, मोहर किसका लगेगा, लालू यादव का या तेज प्रताप का?
अभी लालू प्रसाद यादव जी, आदरणीय लालू प्रसाद यादव नेता हैं और उन्हीं के नेतृत्व में पार्टी चल रही है और उनके साइन से ही सारे जगह में सिंबल बटेगा।
लेकिन कैसे अभी साइन होगा, अभी तो जेल में है वो।
कहीं से जेल में जाकर साइन कराया जाएगा।
उम्मीद नहीं है बेल का?
देखिए, हम लोग तो भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं और हमें कोर्ट पर काफ़ी भरोसा है कि अभी जो आएगा डेट उसमें उनको बेल हो जाना चाहिए।
भाई वीरेंद्र जी, आप लोग कितना असहज महसूस करते हैं दोनों भाइयों के झगड़े को लेकर?
देखिए, हमारा, हम तो हमारे दिमाग में तो कोई झगड़ा ही नहीं है, ये पारिवारिक मामला है और हर परिवार में कुछ न कुछ होते रहता है, उसको तुल देने की आवश्यकता नहीं हम समझते हैं। और ये सलट गया है मामला, कहीं कोई लड़ाई दोनों भाइयों में नहीं है।
पार्टी दफ्तर पर कब्जा कर लिया है तेज प्रताप ने।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, वो पार्टी का काम कर रहे हैं। अगर पार्टी के नेता हैं, विधायक हैं, मंत्री रहे हैं और पार्टी के सर्वो सर्वा सब लोग हैं और पार्टी के काम कर रहे हैं तो उस पर कब्जा करने की कहाँ बात है। कल भी हम हम भी गए थे पार्टी कार्यालय, तो जाने से थोड़ी हो जाए।
लेकिन तेज प्रताप जब जाते हैं तब को आप भी नजर नहीं आते, कोई नजर नहीं आता।
नहीं तो मैं तो मनेर विधानसभा का विधायक हूँ, ठीक है, मैं मुख्य प्रवक्ता हूँ, लेकिन अपने विधानसभा पर ज़्यादा ध्यान मैं देता हूँ और ज़्यादातर मैं विधानसभा में रहता हूँ। आप लोगों से मिलकर फिर मैं विधानसभा चला जाता
नहीं, आप पार्टी के प्रवक्ता है तो पार्टी के नेताओं को सलाह देंगे कि तेज प्रताप से दूर न भागें, वो पार्टी दफ्तर में पहुंचे तो उनके साथ खड़े नजर आए।
हूँ। हम समझते हैं कि आप लोगों को गलतफहमी पैदा हो गई है, कोई नेता दूर नहीं जा रहा है, सब लोग नेता मिल रहा है तेज प्रताप जी से और कोई नेता उनसे कट नहीं रहा है।
लेकिन आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि तेज प्रताप जब भी दफ्तर पहुंचते हैं कोई पार्टी का बड़ा नेता नहीं जाता।
बड़ा नेता कहीं दूसरे कामों में लगे हुए हैं, एमपी का चुनाव आने वाला है और पार्टी उनको दूसरे कामों में लगाई है, तो वो कैसे पार्टी दफ्तर पहुंचेंगे? कोई जरूरी है? हाँ, जरूरी कोई मीटिंग होगी उसमें बड़े नेता लोग पहुंचेंगे निश्चित रूप से।
अपराध को लेकर आपकी पार्टी सरकार की घेराबंदी में लगी है, लेकिन आपकी पार्टी भी घिरती हुई नजर आ रही है राजबल्लभ यादव को लेकर। फिर हाजीपुर से खबर आई है कि एक विधायक के रंगदारी के मामले में वारंट जारी हो गया। ये क्या, कैसे घेराबंदी करेंगे?
देखिए, राजबल्लभ यादव का जहां तक मामला है, पार्टी ने पहले ही निलंबित कर दिया है और कोई भी दागी आदमी अगर कोर्ट से सजा उनको मिल गई है तो पार्टी उनको पार्टी में नहीं रखेगी, ये तो तय है। ये हमारे पार्टी के सुप्रीमो का ही कहना है और पहले ही उनको निलंबित पार्टी से कर दिया गया है और आगे जब भी सवाल होगा पार्टी में बैठकर निर्णय करेंगे नेता।
ये निर्णय कैसे लेंगे? आपके पार्टी के सुप्रीमो खुद आरोपित हैं।
देखिए, आरोपित हैं, आप सब जानते हैं, आप भी पत्रकार हैं, आप भी जानते हैं कि आदरणीय लालू प्रसाद यादव को कैसे फंसाया गया और अस्थाना का मामला आ गया। वर्मा जी ने स्वीकार किया है कि अस्थाना और पीएमओ ऑफिस का एक बड़ा पदाधिकारी और उसमें सुशील मोदी का नाम आया कि उनके दबाव में उन पर केस किया गया, जो केस बनता नहीं था। तो आप बताइए कि वैसे मामले में आदरणीय लालू यादव को फंसाया गया है, इसलिए कि गरीब न रहेगा, न गरीब के कोई बात करेगा, गरीब का नेता नहीं रहेगा तो गरीब की बात कोई नहीं करेगा। इसलिए गरीबों की आवाज दब नहीं सकती है। देश में करोड़ों लोग लालू यादव को मानने वाले हैं। लालू यादव एक विचार है, उस विचार की विचारों की लड़ाई होती रहेगी और लालू यादव को मानने वाला हर व्यक्ति अपने आप को लालू यादव समझता है।
लालू यादव कमी खल रही है, चुनाव में खलेगी?
ये तो हम लोग को खुद खलती है, आ, लेकिन तेजस्वी प्रसाद यादव जी हैं, आ, कमी तो जरूर खल के खलेगी, लेकिन उसको पूरा भरपाई किया जाएगा।
ये अभी अनंत सिंह महागठबंधन से चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, लालू यादव तेजस्वी यादव की तारीफ कर रहे हैं, कल तक नीतीश के साथ थे, अब क्या उनको आप लोग लेंगे?
देखिए, ये तो पार्टी नेतृत्व तय करेगी किसको लेना है, और महागठबंधन की हवा पूरे देश में चल रही है, इसलिए कोई व्यक्ति अगर आना चाहता है तो पार्टी विचार करेगी कि हम किसको पार्टी में लें किसको न लें, ये नेतृत्व हमारा तय करेगा।
लेकिन इससे कोई परहेज नहीं होगा अनंत सिंह जैसे लोगों से।
नहीं नहीं, ये तो नेतृत्व तय करेगा, इसमें हमारा परहेज न करना नहीं नहीं, स्टैंड तो मैं बता रहा हूं ना कि पार्टी के फोरम पर इसकी चर्चा होगी और उसमें जो तय होगा वही निर्णय होगा अंतिम।
पार्टी प्रवक्ता है, स्टैंड तो आपको बताना है। तो आप देख रहे हैं कि भाई वीरेंद्र ने कहा कि तेजस्वी और तेज प्रताप के बारे में कोई इन्होंने ऐसा बयान नहीं दिया जिसको लेकर ये कहा जाए कि पार्टी और परिवार में फूट डालने की कोशिश की गई है। इनका कहना है कि अनर्गल खबर चल रही है इनके बारे में, और इन्होंने ये भी कहा कि अनंत सिंह जो महागठबंधन से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर कर रहे हैं, उनके प्रस्ताव पर पार्टी फोरम पर विचार होगा और पार्टी के सुप्रीमो लालू यादव ही फैसला लेंगे। हालांकि इनका ये भी मानना है कि चुनाव में लालू यादव की कमी जरूर खलेगी, लेकिन तेजस्वी के नेतृत्व के सहारे पार्टी इस चुनावी संग्राम में विजय हासिल करेगी। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। इस कार्यक्रम को आप पीटीएन न्यूज़ चैनल पर भी देख सकते हैं। नमस्कार।